विल्कम टू वाल आप यू बीवी आरिश्ट्री दोस्तों आज पढ़ने चले हैं पास्ट परफेक्टेंस भूद काल पूर्ण काल देख लेते हैं इसकी पैचान क्या होती है इसकी पैचान होती है चुका था इस चुके थे चुकी थी अर्थात भूद काल में पीते यह काले ठीके ना गुद काल में जो कारी मारा पूंड होता है उसी का वराणा नहीं तो आइए देखते हैं इसका अनगात करने का नियम जैसा श्पहले देखते हैं इफर्मेटी संटेंस एफर्मेटीव इफर्मेटिव सेंटेंस इफर्मेटिव सेंटेंस सकारात्मक वाक्त सकारात्मक वाक्त इसमें नुगात करने का नियम क्या है जो पहले आप लोग पढ़ते आए सब्जेक्ट प्लस हिल्पिंग वर्द प्लस में वर्द प्लस अब्जेक्ट हल्पिंग वर्फ किसमें क्या होगी है उन्ली हैड्ट सीजफिल और प्लैबरल सब्जफिक्ट के साथ न even का परियोग और मेन वर्प क्या थार्ड अन्म milan में सर्फर्ण ना कि योग करतें क्योंकि इसमें क्या होता है हमारा कारिख पूर्ण रोता है वी सब्जेक्ट प्लस helping verb head चाया और subject समाने similar subject हो या plural subject हो दोनों के साथ head का प्योब करेंगे plus main verb main verb में क्या होगा third form third form plus object subject subject helping verb helping verb में head plus main verb main verb में third form plus subject तो अनुवाद करने का निजम होगा अब देखते हैं जामपल क्या है जामपल देखते हैं जामपल है जामपल है तुम शुमवार से पहले तुम शुमवार से पहले घर जा चुके थे तुम शुमवार तुम से पहले घर जा चुके थे यू यू क्या है second person प्रोनौम एनस plural subject head head जाना में नुमर भाय गान गान के साथ तुम गान टुम घर जा चुके थे सुमवार से पहले तुम इसमें preposition क्या है से पहले से पहले क्या है preposition before Monday before Monday सुमवार से पहले मैं एक सिमिलर सब्जेट देते हैं वा अपना कार्य कर चुकी थे वा अपना कार्य कर चुकी थे सी हैड डन सी हैड डन क्या कर चुकी थे अपना कार्य हर वर्क हर वर्क अपना कार्य कर चुकी थे सी हैड डर हर वर्क अब देखते आगे कुछ कर अब कर आए तुम्हे विद्ध्याले अब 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 क्या है यू हैड टू जाना गो टू इस्कूल अब जैसा कि आप लो पर्जेंट पर्ठेक्टिम पढ़ चुके थे पढ़ता है पढ़ते हैं पढ़ते हैं अठाथ हैड हैड टू प्लस मेर्वर्क की फरस्ट फाम उसी प्रकार सेव है इसको नियम हम बता देते हैं पढ़ा पढ़ता पढ़ते हैं हैं है हो प्रुक। करनेंगे प्लस मेर्व मेंवर क्या फर्स्ट फार्म मेंवर की फर्स्ट फार्म प्लस अब्जेप्ट सब्जेक्ट है टू प्लस मेंवर मेंवर फर्स्ट फार्म प्लस अब्जेप्ट सब्जेप्ट हेल्पिंवर में है टू कवर्यों यह हेल्पिंवर है सब्जेक्ट हेल्पिंव और हेल्पिंव एड्टू मेलवर फर्ष्फा प्लस अब्जेक्ट एक दू बाक देख लेते हैं मुझे अपनी पुष्तक अपनी पुष्तक खरीदनी पड़ी खरीदनी पड़ी या खरीदनी पड़ती है आई आई क्या है फर्सक्स पर्सन लिए परणती यहां सबजेट नहीं देखने में अप्रीयूक करते हैं हैड टू क्रिदना मेंवर्स है की 1st बाइड बाइड मने खरीदना बाइड मने खरीदना क्या खरिदना पड़ता है अपनी पुष्था आई के साथ माई अजिक्टू हो गया माई बुग मुझे अपनी पुष्था खरिदनी पड़ती है एक वाक्र देखते हैं विद इसा करद दिजी है तो थेश मांगो इन दा गाल इन वाल इन दा गाल इन दा गाल इन करा दे हैड टू दे हैड डू आ मैंगो इन दा गारेन उन्हें बगीचे में एक आंग है ना यदि में वर्व यदि हैज है वहाइड के बाड़ तू का प्रयोंक गुआ है तो हम बादता प्रकट होती है ना भूत काल में किये गए कारे की क्या होती है तो फर्ष्ट आपसन द कि सिकेंड आप्शन क्या है कि लग्स थर्ड आप्शन कि चाउसा आप्शन क्या है कि कह रहा है यहां है यहां है कि बाद क्या है टू कपर यूगा है आप्षन आप्शन क्या है कि अप्षन में पया है कि ओ दो दुआं आ में वदद सнь आप्शन इसμεरीन है कि मैं उर्टिक्स यहां कि इस अपडा इस एक घिस्तंग क्या है हुए मैं अपडाल तोनना अंब्गीचे में मारi दोनना परतいた है आइसा देखते हैं विफोर और आप्टर कप्योग यूज आफ विफोर एंड आफ देखे क्या क्या यूज विफोर एंड आफ्टर कप्योग विफोर के बाद विफोर के बाद कर्योग विफोर और आप्टर के बाद देखते हैं पाश्ट परफेक्टर past perfect tense before before past indefinite tense past past indefinite past perfect tense by effect tense देशी क्या कह रहा है before after इसमें वाक कैसे पूछे जाते हैं मेरे पहुचने से पहले घंटी बज चुकी थी और इसमें क्या है चिकित्सा डाक्टर के जाने के बाद मैं दवा लिया रोहन के पुछता खरिदने के बाद मैं अपणी पुछता पढ़ा कैसे पहचानना है confusion इसमें बहुत सारे हैं देखिए मैं clear कर देता हूँ सिर्फ दो पॉइंट याद रखना है यह तो तेंस before के बाद कौन से परियोग ता है और after के बाद before के बाद past perfect tense और बाद में क्या before के बाद past indefinite tense after के पहले past perfect tense after के बाद past tense sorry past यहां perfect हां सही है past के पहले past पहुचने के पहुचने से पहले पहुचने से पहले घंटी बज चुकी थी मेरे विद्याले पहुचने से पहले घंटी बज चुके थी देखिए इसमें विफोर सब लगा है इसमें जो कार पूरा होता जो पहले कार होता उसी को ट्रांसलेशन पहले करना है जिसमें पहले लगा हुआ है और पहले लगे होने की वज़ा से जो कार पहले होगा उसी को हम ट्रांसलेशन पहले करेंगें आप पहले कार आ पास परफेक्टिश तो इसको फाशतब हमें डालें किसको गंटी बज चुकी थी दह ब एक अर्डे कर आते अन्व अरा रंग कर in praise जंटी बैच चुकी थी, विफोर, विफोर मने, पहले, अब कौन सक, अब इसके बाद कौन सका कारू रहा है, मेरे विद्ध्याले पहुचने से, तो इसको पाइस टेंडिमेंट डालेंगे, और याद रहेगा, तभी रखेंगे आप, इसको याद करना जरूरी है, आई, आई मेरे विद्ध्याले पहुचने से, पहले घंटी बैच चुकी थी, इसका अर्था कैसे होगा, मेरे विद्ध्याले पहुचने से, पहले घंटी बैच चुकी, क्योंकि जहां जिस वाक्षें प्रीपोजिशन होता है, हमेशा प्रीपोजिशन के बाद से अर्थ निकालना प् मेरे विद्याले पहुचिने से पहले घंटी बस चुकी थे तो दूसरा बाग कर देखते हैं चिकित सक के जाने के बाद जाने के बाद मैं दवा लिया है ना अब कर चिकित सक के जाने के बाद मैं दवा लिया इसमें आठर कपरियों हुए बाद कपरियों हुए तो इसमें जो कारे बाद में होगा उसको पहले लिखना है उसमें जो कारे बाद में होगा उसको पहले लिखना है परत इसमें जो बाद है लगा हुआ है जो कारे बाद में उसको जरे लेना है दउने के जाने के बाद दवां हभिया हूँ शरक्रोण कारे र्लिचेडा भूर गाली कारे काण से बाद After //स लेने का बाद में विचाथ है कि similar लिखेंगे मैं दवा लिया अब टी पोजिशन है के बाद आफ्टर आफ्टर है ना चीट्सा के जाने के बाद दी डॉक्टर पास्ट परफेक्ट गन डालना है है ना तो यहां पे हैड गन इसका अर्थ क्या होगा यहां प्रिपोजिशन है प्रिपोजिशन के बाद सेर्फ निकलता है चीट्सा के जाने के बाद मैं दवा लिया आई टूप दे मेट्शीन आप्टर दा डॉक्टर हैड गन एक दूआ को देखते हैं का रहा है दा पेसेंट दी पेसेंट दी पेसेंट देखते हैं दी पेसंट द्ड़ देखते हैं बेखते हैं दी डॉक्टर, डॉक्टर, डैस, फर्ष्ट आप्सन क्या है, यह आपका डैस है, फर्ष्ट आप्सन, हरेज, सिकन्ड आप्सन, रीच्ड, हर्ष्ट आप्सन क्या है, हरेज, सिकन्ड आप्सन, हैड और रीच्ड, थाद आप्सन, थाद आप्सन क्या है, हरेज, रीच्ड, फर्ष्ट आप्सन, हरेज, रीच्ड, देखे क्या पुछ रहा है, यार विफोर सब्द लगा है, प्रिकोजिशन क्या विफोर, विफोर से जब दी वाग्य पूछे, है ना, हेल्पिंग वर्बेल जब मेल मरू, दोनों पूछता है कभी तो विफोर के लगा है, आप सभी से, विफोर के बाद पास्ट इंडिपनिट आता है, और पहले क्या होता है, पास्ट परफेक्ट होता है, यहां पर क्या है, पास्ट परफेक्ट पूछ रहा है, विफोर के बाद पास्ट इंडिपनिट आता है, देखेंगे, सिगेंड फार्म, है ना, प यह कड़ गया क्या है पास्ट पर्फेक्टेंस आना चाहिए यह अप्षम्स नौश्फर संग्रेद्ज और इपर इनियुपर रिश्ट किया होगा शबिया है तरीज क्या मर चुका था यह आपसल गलत है क्योंकि यह फ्रस्ट आपसल है और यहां पर हैस का पर्योग कुए किया है ना एक और देखते हैं कि अग्या आप अग्या आप इस sun rise in correct i dash after the sun rise in first option कि सूर के निकलने के बार मैं विद्ध्याला गया सिगंड आप्साम क्या है इसमें थर्ड आप्साम ओर्थ आप्साम तो देखे क्या करा है आई कर आई डैस तो इस्कूल आप्टर दसन डैस राजियन आप्टर के बाद क्या आप्टर के पहले इभीaja क्या आंपकर करना है करता ते लिए सब्सक्राइज करने और अप्सक्ता मैं धिक तो तर्ड आप्सन क्या था यह था निगाए आज ते आज वेट श्कूल क्या है यह पर यह श्कूल में विद्ट होने इन होना तो क्या हो जग है है हांपे तो इस कार्थ क्या होगा शूरी के निकलने के बाद मैं विद्ध्या लाए गया तो इस तरह होने चाहिए यह और देखते हैं रोहान बाद इज बोड़ रोहान बाद इज बोड़ देखते हैं विपूर भीपूर इज रिए my book कैरा रोहन बात विज्बुक विफ्वुर मE रेंड़ देखेंगे ओज्णों स्फेक्षिप के बाद कौनौटेशन होथा है देखें विफ़ुर के बाद पाउं और स्फर्टेस होता है और से पहज्ड़ के में कौनौटे स्फटींस होता है है यहां पर क्या इजर है विफो बाढ रोहन बाट इस बोग रोहन अपने पुष्टक पढ़ा यहां पर आई रिल माई बोग मेरे पुष्टक पढ़ने से पहले रोहन पुष्टक खरीद खरीद नहीं खरीद चुका था होना चाहिए ना रूहन अपनी पुष्टा खरीद चुका था तो यहां पर क्या होना चाहिए यह हैं लगेगा तो आख क्या हो जाएगा सही थार्ड फार्म है यह तो इस तरह एक आफ्टर संबल देख लेते हैं आई ऐसा नहीं दा बेल दा बेल हैड रंग आफ्टर आफ्टर आई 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 बेल देख लेगे रेख लेगे इस ओर कराद दा बेल हैड रंग आप्टर हाइड आप्टर आई हैड रीश्ड दा बेल हैड रंग आप्टर आई हैड रीश्ड आप्टर लगा पहले चेक करेंगे आप्टर के बाद आता है आप्टर के जस्ट क्या होता है पास्व पर प्रक्त जो की मिल्कुल सही है मेरे विद्याले पहुँचने के बाद है तो यह क्या है सिकेंड आप्षिंट सब्सक्राइव ना तो यह क्या होता है यहां पर क्या होना चाहिए यहां यहां लगगा मेरे विद्याले पहुचने के बाद घंटी बजी घंटी बजी तो यहां क्या हो जाए कि रहें तो यह क्या हो आपको जाए कि सब्सक्राइब करते हैं कल आप लोग पढ़ेंगे निगेटिव सेंटेंस